अस्सलाम वालेकुम जी, आज मैं बना रही हूँ मेरा मोस्ट फेवरेट Singaporean Rice. तो मैंने सबसे पहले बनानी है स्पैगेटी। एक गाजर ली है मैंने और उसको मैं इस तरह से थोड़ा फ्राई कर लूँगी। साथ ही मैं डाल दूँगी उसमें एक शिमला मिर्च, इसको भी थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। और अब इसमें डाल देंगे एक टीस्पून लाल मिर्च, एक टीस्पून काली मिर्च और हाफ़ टेबल स्पून नमक। ठीक है, ये डाल के हम इसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे और थोड़ा सा और फ्राई करेंगे। फिर इसमें डाल दिया है एक टेबल स्पून सोया सॉस, एक टेबल स्पून चिली सॉस और एक टेबल स्पून विनेगर। और फिर अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और इसके बाद हम इसमें डालेंगे स्पैगेटी। बॉइल्ड स्पैगेटी मैंने एक बाउल रखी हुई है, ठीक है, और ये मैंने इसमें डाल दी और इसको हम मिक्स करेंगे। ये एक चम्मच से तो मिक्स करना मुश्किल है, तो दो के साथ आप अगर इसको मिक्स कर लें, अच्छी तरह से मिक्स कर लें। और मिक्स करने के बाद इसको ढक के दो मिनट के लिए लो फ्लेम पे रखेंगे और दो मिनट के बाद हम फ्लेम ऑफ करके इसको कर देंगे साइड पे और चलेंगे जी नेक्स्ट स्टेप की तरफ। और नेक्स्ट स्टेप में हमने क्या करना है, सबसे पहले ये बोनलेस चिकन मैंने लिया है, इसको मैं फ्राई कर लूँगी। ऑयल में मैंने इसको फ्राई कर लिया और फ्राई करने के बाद इस पर ऐड कर दूँगी स्पाइसेस, हाफ़ टेबल स्पून नमक और हाफ़ टेबल स्पून लाल मिर्च। ठीक हो गया। अब इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद अगेन इसके अंदर मैं सॉसेज ऐड कर दूँगी। ये आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक डाल दें। मैंने दो दो टेबल स्पून डाल दिया है chilli sauce, vinegar, soya sauce, ठीक है, ये सब चीज़ें मैंने इसमें दो दो टेबल स्पून डाल दी हैं। और सॉसेस डाल के हम इसको थोड़ा मिक्स कर लेंगे, थोड़ा सा मज़ीद इसको पका लेंगे एक दो मिनट तक। फिर उसके बाद मैंने इसमें ऐड कर दिया जी केचप, ठीक है, ये चार टेबल स्पून मैंने केचप लिया, आप ज़्यादा भी ले सकते हैं, कम भी ले सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो। फिर थोड़ा सा मैंने इसमें डाल दिया जी पानी और इसके बाद हम इसको थोड़ी देर के लिए पकने के लिए रख देंगे। लो फ्लेम पे तकरीबन पाँच मिनट के लिए हम इसको पकने देंगे, तो इसकी सॉस भी अच्छी तैयार हो जाएगी। ये देखें जी, ये तो हमारा बिल्कुल तैयार हो गया है चिकन। अब इसको भी हम रख देंगे साइड पे और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप है हमारा जो हमने चावल बॉईल करने हैं अपने, ठीक है, तो राइस मैंने बॉईल कर लिए हैं। अब चावलों को बॉईल करने के बाद फोर्थ स्टेप में मैंने क्या किया है कि दो टेबल स्पून केचप लिया है और दो टेबल स्पून मेयोनीज़ लिया है। इनको अच्छे से मिक्स करके हम एक सॉस तैयार कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से, ठीक हो गया। अब चलते हैं जी लास्ट स्टेप की तरफ, इन चीज़ों को असेंबल कर देंगे। सबसे पहले मैंने जो है बॉइल्ड राइस उनकी एक तह लगाई है, उसके ऊपर ये स्पैगेटी जो मैंने बना के रखी थी इसको फैला दिया और इसके बाद मैंने डाल दिया इस पर चिकन, ठीक है, जो हमने चिकन तैयार किया था इसकी सॉस भी जो है ना थोड़ा सा आप इसके ऊपर डालें, बहुत टेस्टी बना हुआ है। और लास्ट पे हम इस पर डाल देंगे जो अभी अभी हमने तैयार केचप और मायोनीज़ की सॉस लें जी। सिंगापुरियन राइस रेडी है, क्योंकि मेरे फेवरेट है और मुझसे तो अब रहा नहीं जा रहा, तो मैं जा रही हूँ राइस खाने। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।